हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे advertising effectiveness. तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि उससे रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ेंगे कि advertising effectiveness क्या होता है, हम क्यों टेस्ट करते हैं एड की इफेक्टिवनेस को, उसमें हम क्या टेस्ट करते हैं, कब करते हैं और इसके Advantages, Disadvantages, Importance और क्या हम advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र कर सकते हैं। तो इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं। कॉर्नर आई बटन पर क्लिक करके आप advertising मैनेजमेंट की Playlist देख सकते हैं, जिसमें कि आप advertisement से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स पे वीडियो देखेंगे और मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो के Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और डिस्क्रिप्शन में आपको सोशल मीडिया के लिंक्स भी मिलेंगे, आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। अब इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं। तो फर्स्ट है कि advertising effectiveness ये क्यों किया जाता है या इसको हम मेज़र करते हैं ताकि हम टाइम को, टैलेंट को जितना कि हम इन्वेस्ट कर रहे हैं क्रिएटिव एक्टिविटी में या फिर गोल्स को अचीव करने में, ताकि हम प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कर सकें, या फिर हमने इस ऑब्जेक्टिव को अचीव किया है advertisement से नहीं किया है, उसके रिजल्ट को मेज़र करने के लिए कंज्यूमर्स को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड किया नहीं किया है, उसको मेज़र करने के लिए हम advertising effectiveness का यूज़ करते हो ताकि हम जो advertisement हमने चलाए हैं उसके रिजल्ट को मेज़र कर सकें। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है कि why to test the ad effectiveness, कि हम क्यों टेस्ट करते हैं एड की इफेक्टिवनेस को। तो फर्स्ट है कि to make sound future decision, जो भी हमारा फ्यूचर का डिसीज़न हो वो साउंड होना चाहिए, मतलब वो अच्छा होना चाहिए ताकि वो हमको प्रॉफिट दिलवा सके या बेस्ट डिसीज़न हम ले। नेक्स्ट है कि to impress upon the top management, कि जो टॉप मैनेजमेंट होता है उसको इम्प्रेस कर सके। नेक्स्ट होता है to have a clear breakup picture, कि जो भी हमने advertisement चलाया था उसके बारे में हमको पूरी क्लियर पिक्चर पता चला कि उसके रिजल्ट्स हम कितने लॉस में, कितने प्रॉफिट में है, कितना सही गया है। जिस भी ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हमने एड चलाया था वो ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ है या नहीं हुआ है। नेक्स्ट आता है to know the point of saturation, कि ऐसा कौन सा पॉइंट है जहाँ पे कि हम सैचुरेशन मतलब सेटिस्फाइड होंगे कि हमको यहीं तक जाना है। नेक्स्ट आता है कि to keep in touch with new trend, कि क्या नया ट्रेंड आया है, क्या चेंजेस आए हैं, लोग क्या पसंद करते हैं, उसको हम जान सकें या उसके टच में रहें, इसलिए हम advertising की इफेक्टिवनेस को टेस्ट करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है What is to be tested, कि हम क्या टेस्ट करें। तो फर्स्ट है in the case of market, कि हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि किस टारगेट मार्केट को हमने advertisement का एम बनाया था, मतलब किसके लिए हम पर्टिकुलर प्रोडक्ट बना रहे हैं, उन लोगों तक या उन जिनको हमने टारगेट किया था, टारगेट मार्केट तक हमारा मैसेज पहुंचा है नहीं पहुंचा है, तो टारगेट मार्केट तक पहुंचने के लिए कि हम जान सकें कि हम कितना पहुंच पाएँ। नेक्स्ट आता है in the case of motive की डिटरमाइन करते हैं कि जो भी लोग हैं वो क्या आपके प्रोडक्ट को ख़रीद रहे हैं, मेज़र करते हैं कि कौन सा फैक्टर्स है जो मोटिवेटिंग है, जो कि आपको किसी भी प्रोडक्ट को या बायर को मोटिवेट करते हैं। नेक्स्ट आता है in the case of message के डिटरमाइन करते कि कौन सा बेस्ट वे है कंस्ट्रक्शन का, कम्युनिकेशन का, किसी भी मैसेज का, और कितने एक्सटेंट तक हम किसी भी मैसेज को रजिस्टर कर सकते हैं, कितने अच्छे तरीके से हम हमारे मैसेज को कम्युनिकेट कर सकते हैं, मतलब उसमें क्या चेंजेस और करना होगा। नेक्स्ट आता है in the case of media कि हम मीडिया वे बेस्ट कॉम्बिनेशन को चूज़ करें ताकि हम सक्सेसफुली ऑडियंस को रीच कर सकें। इस सभी एनालिसिस के बाद हम ओवरऑल रिजल्ट पे जाते हैं ताकि जो भी advertising से क्वालिफाइड हुए या उसके परफॉर्मेंस को हमने देखा कि किस एक्सटेंट तक हमने advertising के ऑब्जेक्टिव को अचीव किया है Decision Making के बेसिस पे। तो इन सभी के लिए हम advertising effectiveness को करते हैं या advertisement को करते हैं ताकि हम मार्केट को जान सकें, हमारे मोटिव को, मैसेज को, मीडिया को और ओवरऑल रिजल्ट को एनालिसिस कर सकें। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कि कब हमको या when to test the ad effectiveness, कि कब advertising की इफेक्टिवनेस को टेस्ट करना चाहिए। तो जब भी एड चलता है तो किसी भी स्टेज पे advertising की हम या advertising की प्रोसेस की किसी भी स्टेज पे टेस्ट को कर सकते हैं। टेस्टिंग जब advertisement नहीं चला उसके पहले भी हो सकती है, बिफोर, उसके बाद भी हो सकती है, आफ्टर, ताकि हम पूरे कैंपेन को देख सकें। जब कैंपेन चल रहा है तब भी हो सकती है, तो तीनों टाइम पे इसको टेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कि pros and cons of measuring effectiveness, कि क्या क्या Advantages और Disadvantages होते हैं। तो फर्स्ट होता है कि हम क्यों advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र करते हैं, तो इसका एडवांटेज है कि फर्स्ट है अवॉइड कॉस्टली मिस्टेक, कि हम कुछ जो कॉस्टली मिस्टेक्स होने वाली है हम उसको अवॉइड कर सकें। अगर हमारे को लग रहा है कि कुछ ज़्यादा रिस्क आने वाली है, हम advertisement पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, फिर भी हम इन्वेस्ट करते जा रहे हैं, तो हम उसको advertising effectiveness से मेज़र कर सकते और उसको कम कर सकते हैं। नेक्स्ट है इवेल्युएट अल्टरनेटिव स्ट्रेटजीज, कि जो भी अल्टरनेटिव स्ट्रेटजीज हमने बनाई थी वो कितनी काम कर रही है, नहीं कर रही है, उसका इवेल्यूशन कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है इंक्रीज इफिशिएंसी इन जनरल, कि जो भी advertising की कितनी इफिशिएंसी हुई है हम उसको देख सकें और उसको बढ़ा सकें, डिटरमाइन कर सकें जो भी हमारा ऑब्जेक्टिव है और उस ऑब्जेक्टिव को देखें कि हमने कितना अचीव किया है या नहीं किया है। तो ये कुछ Advantages होते हैं advertising effectiveness के। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Disadvantages की क्या क्या Disadvantages होते हैं। तो फर्स्ट है कॉस्ट ऑफ मेजरमेंट, कि हम अगर advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र करते हैं तो उसमें भी कॉस्ट लगती है कि हमको टेस्ट करना, कुछ एक्सपर्ट चाहिए, कुछ सर्विसेज का यूज़ करना होगा, तो इसमें कॉस्ट ऑफ मेजरमेंट भी इन्वॉल्व होती है। नेक्स्ट आता है रिसर्च की प्रॉब्लम, कि हमको इसमें रिसर्च करनी होती है कि पहले हमने कैसा एडवर्टीजमेंट चलाया, फिर हम उसके अकॉर्डिंग मेज़र करते हैं कि जो भी हमने रिसर्च से देखा था, ऑब्जेक्टिव सेट किया था, वो अचीव हुआ है नहीं हुआ है, तो इसमें रिसर्च की प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट आता है disagreement on what to test, कि हमको क्या टेस्ट करना है, हम एग्री नहीं कर पाते इस चीज़ पे क्योंकि इतना डीप में नॉलेज होना चाहिए। नेक्स्ट आता है ऑब्जेक्शन ऑफ क्रिएटिव्स। कभी कभी क्रिएटिव ऑब्जेक्शंस भी ले सकते हैं कि उन्होंने कुछ अलग या डिफरेंट यूनिक चलाया था, वो काम करता है नहीं करता है, तो उसको मेज़र करना डिफ़िकल्ट होगा और वो लोग मेज़र करने में ऑब्जेक्शन लेते कि वो मेज़र नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट होता है कि टाइम, अगर हम उसको मेज़र कर रहे हैं तो इसमें बहुत टाइम लगेगा कि हमको पूरा डेटा एनालिसिस करना है, टेस्ट करना है, तो ये कि टाइम लेने वाली प्रोसेस है। तो ये थे कुछ Disadvantages. नेक्स्ट नेक्स्ट है importance of measuring the advertising effectiveness, कि advertising effectiveness को मेज़र करने के क्या Importance होते हैं। फर्स्ट है it act as a safety measure, कि advertising की इफेक्टिवनेस को हम मेज़र करते हैं ताकि हम सेफ्टी में रहे, हमको पता चले कि advertising जो हमने advertisement चलाया वो कितना इफेक्टिव है या इनइफेक्टिव है। तो ये फैसिलिटेट करता है हम टाइमली एडजस्टमेंट कर सके advertising का। advertising या तो कंज्यूमर ओरिएंटेड होती है या फिर रिजल्ट ओरिएंटेड, तो इसमें वेस्टेज ऑफ मनी नहीं होना चाहिए, कोई फॉल्ट नहीं होना चाहिए और advertising में जो मनी हो रहा है उसका वेस्टेज ना हो, उसको हम मेज़र कर सकते हैं। तो यह है कि ये एक सेफ्टी प्रोवाइड करता है advertisement के इन्वेस्टमेंट में। नेक्स्ट आता है provide feedback for remedial measure, कि जब भी हम advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र करते हैं तो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि क्या यूज़फुल है एडवर्टाइज़र के लिए और क्या रेमेडियल एक्शंस लेने हैं अगर इनइफेक्टिव advertisement हो रहा है तो, मतलब क्या चेंजेस करने हैं एडवर्टीजमेंट्स में जो कि सही नहीं जा रहा है या नेगेटिव हो रहा है, तो उसको हम ठीक करते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है अवॉइड पॉसिबल फेलियर, कि जो एडवर्टाइज़र होता है वो श्योर नहीं होता है कि advertising के क्या रिजल्ट्स होंगे पर्टिकुलर advertising कैंपेन से, तो उसको इवेलुएट करने के लिए advertising effectiveness हेल्प करता है कि किस ऑर्डर में रिजल्ट्स को देखे ताकि लॉस को अवॉइड कर सकें, तो ये फेलियर को कम करता है। नेक्स्ट होता है कि to justify the investment in advertising, कि जो भी हमने advertising में इन्वेस्टमेंट किया है वो सही है, ये जस्टिफाई करता है। एक्सपेंडिचर जितना भी हम advertisement में कर रहे हैं उसको हम मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट या जो हमने ऑब्जेक्टिव सेट किया था उसको अगर हमने अचीव कर लिया है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का ऑब्जेक्टिव सेट किया और हमारा प्रॉफिट इंक्रीज हो गया, मतलब कि जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था advertisement में वो सही था, हम मेज़र कर सकते हैं advertising effectiveness से कि जो भी हमने कैंपेन चलाया है वो सही है। नेक्स्ट नेक्स्ट है to know the communication effect, कि advertising से हम मेज़र कर सकते हैं कि जो भी हमने कम्युनिकेशन की है या जो भी मैसेज कम्युनिकेट किया है टारगेट कंज्यूमर्स को या ऑडियंस को, तो उसका पर्पस फुलफिल हुआ है नहीं हुआ एग्जिस्टिंग और प्रोस्पेक्टिव कंज्यूमर्स द्वारा, तो इसके बारे में वेरियस इन्फॉर्मेशन रहती है प्रोडक्ट के बारे में, कंपनी के बारे में। हम उसको मेज़र कर सकते हैं कि जो भी एडवर्टीजमेंट्स हमने सुने हैं, वर्ड्स हमने सुने हैं या जो भी अपील की है इतनी लोगों तक पहुँची है या नहीं पहुँची है, मतलब सही तरीके से कम्युनिकेशन हुआ है या नहीं हुआ है। नेक्स्ट आता है कंपेयर टू मार्केट की जब भी advertisement होता है तो दो मार्केट होते हैं, एक टेस्ट मार्केट, एक कंट्रोल मार्केट। कंट्रोल मार्केट जिस पे कि आ, कोई चेंजेस नहीं होता उस पर कंट्रोल होता है। नेक्स्ट होता है टेस्ट मार्केट की जिस पे कि टेस्ट किया जाता है। तो इन दोनों के बीच में हम डिफरेंस को देखते हैं कि क्या चेंजेस हुए हैं, कंज्यूमर के एटीट्यूड में कितना चेंज हुआ है या फिर सेल्स में कितना चेंज हुआ है, तो उसके रिजल्ट को हम इन दोनों में कंपैरिजन कर सकते हैं। तो ये थे कुछ Importance. नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कि can we measure the ad effectiveness, कि क्या हम advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र कर सकते हैं। तो फर्स्ट होता है कि ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि ये मैथमेटिकल और एम्पेरिकल टर्म होती है जिसके कुछ स्टैंडर्ड होते हैं जिनको कि मेज़र करना बहुत डिफ़िकल्ट है। कि advertisement सिर्फ प्रोडक्ट या सर्विसेज को सेल करने के लिए नहीं होता है, तो ये बिजनेस हाउसेस को समझना होगा। जो अदर फैक्टर्स होते हैं वो भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि प्रोडक्ट के बारे में उसकी quality, features, price, packaging, product कितना अवेलेबल है, तो ये सब फैक्टर्स भी कंट्रीब्यूट करते हैं आपकी सेल्स को इंक्रीज़ करने में। नेक्स्ट होता है कि ये लिंक करता है कि advertisement और सेल्स या प्रॉफिट में कितना चेंजेस हो रहा है। अगर ह्यूज इन्वेस्टमेंट कर दिया है advertisement में, आ, जिसका मतलब होता है कि अगर इमरजेंसी की सिचुएशन है ताकि स्ट्रॉन्ग टूल्स को हम यूज़ करें सेल्स को इंक्रीज़ करें, ये डिफ़िकल्ट हो जाता है कभी-कभी advertisement की इफेक्टिवनेस को मेज़र कर सकें। कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप मेथड्स ऑफ advertising effectiveness पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी मेथड्स होती हैं जिसके थ्रू advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र किया जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए। तो इस वीडियो में आपने पढ़ा कि advertising की इफेक्टिवनेस क्या होती है, करते हैं, क्या टेस्ट करना होता है, कब टेस्ट कर सकते हैं, उसके Advantages, Disadvantages, Importance और क्या हम advertising की इफेक्टिवनेस को मेज़र कर सकते हैं। Thank you.